Hello friends, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ फिर से बहुत ही बढ़िया सी kitchen tips शेयर करना चाहती हूँ। कुछ kitchen tips तो ऐसी हैं जो कि आप अपनी लाइफ में ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करेंगे और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली हैं। तो बढ़ते हैं हमारे सबसे पहले हैक की तरफ। कई बार ना मार्केट से हम आ, कुछ आ, जो है हम पीनट्स वगैरह ले आते हैं। ये कच्चे पीनट्स होते हैं, ज़्यादातर पोहे वगैरह में हम यूज़ करते हैं। पर मैंने एक बात नोटिस की, कुछ पीनट्स जो होते हैं पैकेजिंग के अंदर ही उनमें से कुछ मिट्टी वगैरह होती है। हम क्या करते हैं, डायरेक्ट ही यूज़ कर लेते हैं। तो आज मैं इसका बहुत ही बढ़िया सा सोल्यूशन लेकर आई हूँ। आपको जो है पोहे के लिए पहले से ही जो पीनट्स है ना उसको हम रोस्ट करके रख लेंगे। तो इसका पूरा प्रोसीजर अभी मैं बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ इसमें से कितनी मिट्टी निकली है लास्ट में। तो अभी देखिएगा, तो ये एंड में देखिएगा। अगर आप इसको डायरेक्ट ही डाल लेते हैं तो कई बार ऐसा होता है पैकेजिंग में थोड़ी बहुत मिट्टी रह जाती है, तो अच्छे से इसको वॉश कर लेना ज़रूरी है। तो यहाँ मैं दो से तीन पानी इसको वॉश कर लूँगी, बहुत ज़्यादा रगड़ कर नहीं करना। जो मिट्टी है ना वो अपने आप साफ़ हो जाएगी और एक से दो पानी साफ़ कर लेंगे ना तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। अब धोकर हम छन्नी में इसको छान लेंगे। अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा ना हमें पैन में डालना है देसी घी। ज़्यादा मत डालिएगा, जितने अगर क्वांटिटी ज़्यादा है ना तो आप एक चम्मच पूरा भरकर डाल सकते हैं। यहाँ पर क्वांटिटी कम ही थी और यहाँ पर हम डाल रहे हैं पीनट्स के जो दाने थे ना उसको इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसको ना बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको फ्राई करेंगे। अगर आप इसको हाई फ्लेम पर फ्राई कर देंगे तो जो इसकी ऊपर का छिलका है वो तो सूख जाएगा, बीच में से जो है ये इसका मॉइस्चर अच्छे से नहीं जाएगा। तो इसको हम लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करेंगे। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे, अच्छी सी खुशबू भी आनी शुरू हो जाएगी। और इस प्रोसीजर को करने में आपको दो मिनट तो लगेंगे ही, बस हाई फ्लेम पर नहीं करना है। हाई फ्लेम पर उतना बढ़िया रिजल्ट नहीं मिलेगा जितना हमें लो फ्लेम पर मिलेगा। तो यहाँ पर मुझे एक मिनट ऑलरेडी हो चुका है, तो अभी तो हल्के से मुझे जो है कच्चे लग रहे हैं, तो मैं इसको एक मिनट और करने के बाद अभी आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर मैं इसको पैन में एक डाल लेती हूँ। बहुत अच्छे तरीके से ये क्रंची भी हो चुके हैं और अच्छे से मॉइस्चर भी इनका जा चुका है। बस जब भी आपको पोहा बनाना है ना तो आपको बस ये करना है, आपको प्याज का तड़का लगाना है, बस हमें पीनट्स उसमें डाल देने हैं। अलग से रोस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप इसको ये भी टेंशन नहीं रहेगी कि आप इसको अच्छे से जो है इसको पहले धोएंगे फिर सारी चीज़ें करेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से सूख चुके हैं और ये रोस्ट हो चुके हैं।
अगला हैक है हमारा मूंग दाल से रिलेटेड। कई बार क्या होता है ना, हमें मूंग दाल का जो है नाश्ता करना है, चीला वगैरह बनता है मूंग दाल का। तो जैसे रात में मैं चीला बनाती हूँ तो कई बार क्या होता है ना कि थोड़ा टाइम पहले ही याद आता है कि मूंग दाल तो भिगोनी थी। तो आप क्या करेंगे, इसमें गरम गरम पानी ऐड कर देंगे। गरम गरम पानी धोने के बाद अच्छे से धो लीजिएगा एक दो पानी। उसके बाद मैंने इसको जस्ट अभी इसको 10 मिनट ही हुए हैं, हल्की से फूलनी शुरू हो चुकी है। आधे घंटे में या आधे या पौने घंटे में प्रॉपरली फूल कर तैयार हो जाएगी। तो जो पानी है ना बिल्कुल गरम गरम लीजिएगा। तो ये होगा ना, जो चीज़ हमें तीन से चार घंटे में मिलेगी, आपको एक घंटे के अराउंड जो है मूंग दाल बहुत अच्छे से फूली फूली मिल जाएगी। फिर आप इसका चाहे चीला बनाइए या आप इसको जो है इडली बनाइए, इसकी सूजी डालकर कोई भी चीज़ कर सकते हैं। तो आप इसको ट्राई कीजिएगा। अभी मैं आपको ना आफ्टर दिखाती हूँ एक एक घंटे के बाद जो हमारा मूंग दाल थी वो थोड़ी फूल चुकी है। एक दो घंटे हो चुके थे, मैं कुछ और बना लिया था उस वजह से। तो इसको थोड़े से स्प्राउट्स भी आने शुरू हो गए हैं, तो आप देख सकते हैं हल्के से स्प्राउट्स आने शुरू हो गए हैं, वरना एक घंटे में तो अच्छे से फूल कर तैयार हो जाएगा। अगला हैक ना हमारा रोटी बनाने से रिलेटेड है। जो किचन में ना लेडीज़ को सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या आती है कि नहीं, रोटी बनाने में हमें ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आप क्या कर सकते हैं, आपको पता है कि अभी टाइमिंग हो चुकी है डिनर की या फिर लंच की, तब आप तीन से चार रोटी एक बार में बनाकर रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो रोटी बनाकर दिखाऊँगी आपको, और उसके बाद जो तवा है आप उसको गर्म कर सकते हैं और फिर आपको ये नहीं रहेगा कि हमें एक रोटी तवे वाली बनानी है। बिगिनर्स के लिए स्पेशली ये ट्रिक है कि आप दो से तीन रोटी पहले ही बनाकर रख लीजिए और वो तीन रोटी को अच्छे से सेक जो है लगवा सकते हैं और रोटी बना सकते हैं तवे पर। तो यहाँ पर मैं सेकंड वाली रोटी भी जो है बेल कर रख लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सेकंड वाली रोटी भी बना ली है। तो ऐसे ही ना आप दो रख सकते हैं, तीन रख सकते हैं, और मम्मीज़ को तो हमारे बहुत ही ज़्यादा इन चीज़ों का एक्सपीरियंस होता है। तो यहाँ पर मैं दो बना कर रख लूँगी और उसके बाद इसको हम अच्छे से जो है गरम तवे पर रख देंगे। एक कई बार क्या होता है ना, ठंडे तवे पर जो रोटी होती है ना फर्स्ट वाली, वो फूलती नहीं है, थोड़ी सी हार्ड रह जाती है। तो हमें इन चीज़ों का भी ध्यान रखना पड़ता है कि जो तवा है ना वो अच्छे से गर्म हो जाए पहले, उसके बाद आप उसमें रोटी डाल सकते हैं। कई बार क्या होता है ना, हम रोटी बना लेते हैं पहले और तवा जो है गर्म करना भूल जाते हैं, गैस ऑन करना भूल जाते हैं, तो ये सारी दिक्कतें आती हैं।
थर्ड टिप आती है हमारी बंद गोभी से रिलेटेड। आपको पता ही है बंद गोभी में कहा जाता है कि कुछ ऐसे वॉर्म्स होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते और उसकी वजह से हमें जो है दिक्कत भी हो जाती है। तो हेल्थ इश्यूज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम जो बंद गोभी है उसको दो तरीके से आप अच्छे से जो है साफ़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो पहला तरीका है, अगर आप उसको ट्राई करना चाहते हैं तो आप ट्राई आउट ज़रूर कर सकते हैं। उसमें है कि आप डायरेक्ट ही इसको हीट देंगे एक मिनट के लिए।
और अगर आप ये नहीं करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत लगेगी, पर वो भी आपको तरीका जो पहले वाले तरीके से ज़्यादा अच्छा लगेगा। आपको क्या करना है, पानी ले लेना है और पानी लेने के बाद हम क्या करेंगे, इसका जो एक एक पत्ता निकालना है, इसको कट नहीं करना, इसको जो है हमें एक एक पत्ता निकालना है, अच्छे से उसको बॉईल कर देना है। तो यहाँ पर मैं इसमें से जो भी आपको ना लीव्स निकलती जा रही हैं आप साफ़ पानी में डालते जाइए। तो बस हमें ये करना है। इससे क्या होगा ना, जब हम इसको एक बार बॉईल कर लेंगे ना और कुछ चीज़ें हम इसमें ऐसे डालेंगे जिससे कि जो बंद गोभी है अच्छे से खाने के लिए तैयार हो जाएगी। तो अब हम इसमें से सबसे पहले तो इसमें से पत्ते निकालने बहुत ज़रूरी हैं। जो ऊपर की लेयर वाला एक पत्ता होता है ना, आप उसको निकाल कर फेंक सकते हैं या रैप कर सकते हैं बाद में, जो आप जितनी उबालना चाहते हैं एक टाइम के लिए आप इसमें उबाल कर रख सकते हैं। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट मैंने सारी जो है बंद गोभी निकाल ली है और बंद गोभी में हम इसमें दो चीज़ें ऐड करेंगे जिससे कि बहुत अच्छी तरीके से बंद गोभी खाने के लिए तैयार हो जाएगी। सबसे पहले हल्दी। हल्दी आप सभी को पता है ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होती है। सेकंड है नमक। ये दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहती है, एक तो अच्छे से हमें उबलने में हेल्प करती है और सेकंड जो भी बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो सारे इसमें जो है मर जाते हैं। तो यहाँ पर हम इसको दो बॉयल दे देंगे, बहुत ज़्यादा भी इसको नहीं उबालना, हल्के से जब इसमें दो बॉयल आ, आ जाए ना तब आप इसको निकाल कर थोड़ा ठंडा कर लीजिएगा। और अगर आपके पास बंद गोभी को ठंडा करने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं है, बहुत ज़्यादा बिजी हैं, तो आप क्या करेंगे, इसको नॉर्मल जो फ्रिज का पानी है वो भी ले सकते हैं, फ़िल्टर का पानी भी ले सकते हैं, उसमें इसको जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपको ये भी लगता है कि अभी अभी आपको इसको नहीं बनाना है, शाम को बनाना है या नेक्स्ट डे के लिए बनाना है, तब भी आप इसको ठंडे पानी में रख दीजिए। ठंडे पानी में अच्छे से जब ये चिल्ड हो जाएगी फिर इसको निकाल कर आप फ्रिज में रख सकते हैं। तो नेक्स्ट डे के लिए भी ये बिल्कुल ही बढ़िया रहेगी, ताज़ी रहेगी। तो आप कुछ भी दोनों में से कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया सा ये छोटा सा हैक है, आप इसको ट्राई आउट ज़रूर कीजिएगा। और लंबे समय तक अगर आप चाहते हैं कि उबली हुई हमें कैबेज है ना उसको स्टोर करके रखना है, तो ठंडे पानी में ज़रूर से ज़रूर ट्रांसफ़र करके ही रखिएगा। डायरेक्ट ही आप इसको गरम-गरम को फ्रीज़र में मत रख दीजिएगा। तो होप आपको ये छोटा सा हैक पसंद आया होगा।
ये वाला हैक आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, क्योंकि क्या होता है ना कि जब भी हम ये छोटे से हम मामजस्ते में जब भी कोई भी चीज़ हम पीसते हैं ना तो वो उड़कर बाहर आ जाती है, बाहर की साइड गिरने लग जाती है। जैसे हमें बादाम पीसने हो, मुझे जो है बादाम पीसना पड़ता ही है बच्चों के लिए, तो ये हैक मैं ट्राई करती रहती हूँ कि बादाम उड़कर बाहर चले जाते हैं, वेस्टेज हो जाती है। आप ना क्लिंग रैप का यूज़ कर सकते हैं और बीच में से हल्का सा आप चीरा देंगे और इसमें से आप ना इसको कूटना शुरू कर सकते हैं। बहुत ही ईजी टास्क है, जो भी उछलेगा ना वो ऊपर की साइड ही रहेगा और आप देख भी पाएंगे कितना हो चुका है, है ना। बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार आइडिया।
अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.